नमस्कार आप देख रहे हैं YIS News रामपुर में छात्रा से छेरखानी मामले में तीन पुलिस अधिकारियों पर गिरी गाज, एक निलंबित, दो लाइन हाजिर पुलिस अधिक्षक भी बदले गए रामपुर के मिलक क्षेत्र में 13 साल की एक छात्रा का स्कूल से घर जाते समय अफरन कर दबंदों ने उसके साथ छेर खानी की थी इस मामले में पुलिस पर लापरवाही बरतने के आरोप है उत्तर प्रदेश के रामपुर में एक स्कूली छात्रा के अफरन और छेर छाड के मामले में तीन पुलिस अधिकारियों पर कारवाही हुई है इन पर मामले में लापरवाही बरतने और पीरित परिवार पर आरोपियों से समझोता कर लेने का दबाव बनाने का आरोप है रामपुर के मिलत के क्षेत्राधिकारी संगम कुमार और कोत्वाली के प्रभारी इंस्पेक्टर अजैपाल को लाइन हाजिर कर दिया गया है साथ ही पीरित परिवार से बदसलू की करने के आरोप में चौकी इंचाजदारोगा अशोक कुमार को निलंबित कर दिया गया है इन तीनों पुलिस अधिकारियों को उनके पद से हटा दिया गया है जबकि शासन द्वारा रामपूर के पुलिस अधिक्षक का भी ट्रांसफर कर दिया गया है और राजेश द्विवेदी को रामपूर का नया पुलिस अधिक्षक बनाया गया है मामला रामपूर की मिलक कोतवाली इलाके का है जहां 13 साल की एक स्कूली छात्रा का स्कूल से घर जाते समय अफरन कर दबंदों ने उसके साथ छेड़ खानी की पुलिस ने पीरित की शिकायत पर दो यूवकों के खिलाफ अफरन और छेड़ छाड़ का मुकदमा दर्ज कर एक को गिरफतार कर लिया था लेकिन पुलिस पर आरोप है कि इलाके के चौकी इंचाज ने पीरित शात्रा के घर जाकर परिजनों के साथ बगसलूकी की और आरोपियों से समझोता कर लेने के लिए दबाव बनाया इतना ही नहीं पीरित छात्रा की मां का आरोप है कि दरोगा ने उनके साथ मारपीट और गाली गलोज भी की उनको अपमानित किया गया चात्रा के साथ छेड़ छाड करने वाले दोनों आरोपी दूसरे समुदाई के हैं और पुलिस आरोपियों को पकड़ने की बजाए पीरित परिवार पर ही दबाव बना रही है और उन्हें अपमानित कर रही है जब एलाके के लोगों को पीरित परिवार ने यह बात बताई तो स्कूल की छात्राएं और स्थानिय निवासी कोतवाली पहुँच गए और घीराव कर पुलिस के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी कई घंटे चले इस विरोध प्रदर्शन की जानकारी जैसे ही मंडल के आला अधिकारियों को हुई तो उन्होंने कारवाई करते देर नहीं लगाए और तुरंत लापर वही बरतने के आरोप में सियो मिलक और कोतवाली के प्रभारी इंस्पेक्टर को लाइन हाजिर कर दिया गया, साथ ही बदसलू की करने वाले दारोगा को निलंबित करतीनों पुलिस अधिकारियों के खिलाफ विभागिये जांच के आदेश दे दिये गए, तीन पुलिस अधिकारियों पर कारवाई होने के बाद आक्रोशित छात्राओं और इलाके के लोगों ने कोतवाली मिलक से अपना धर्ना समाप्त किया रामपूर के अपर पुलिस अधीक्षक संसार सिंग ने बताया कि लापरवा पुलिस अधिकारियों पर कार्रवाई करते हुए उन्हें उनके पद से हटा दिया गया है और पूरे मामले की जांच ADM प्रशासन और ESP रामपूर को दी गई है एक सबढ़ मामले कि भाड़ा है यह मंत्री प्रशासर दिया दिब की जोवे जाने से खिक मुक्राव झाली कि प्ताया मत्रेव सकत दूताया इसकी मार जांगी दुमार दी होंगे तो बहुत बहुत पुरावाद रहा दो हमें वो वो जो पुराइब दीज्ट अपनं कॉलाओ बारक्त के इसके वर भी तो टॉकड़ाओ अउस्टी बन्की को उशा दिया इसका अपरल कर लिया वहां ले गए जब उस ललकी ने सोर मचाया तो गाउं के आसपास के लोग आ गए और उसे एक ललके को पकड़ लिया एक भाग गया उसके बाद पुलिस कोचके वहां बजरंग नलके हमारे कारकर्ता विशुंदर के कारकुता पहुच गए उस ललके को पकड़के पुलिस यह मैं ले आए हमने लाके धाने में दे दिया और कहा कि उसको इसके खिलाब एपाई आ लिकौन कउदम स powinो उन्होंने उस दूसरे लड़के क falti बिद्जाले की ठी उसको उन्होंने बहां उसके घर जाकर उसको तोटर्चर किया उसके माबाद को टोड़र किया उसकी पिता अब पुलिस प्रशासन से अपने बात की क्या अच्वासन मिला उसके खिलाब और यह जो इसको हटाए जाएगा क्या हो आपके साथ क्यों कह रहेते कि खैसला करना है को सब्सक्राइब अब प्रेंगों परेंगे जो हमारे साथ बैड़ के तक भी पिर्मार पीट की बड़की को भी धका रे दिया जड़की ने कर हमारे मंदू को प्रशान नहीं आपको आपको मारा दी आपको इन चाठे मारे और सपड़े भी तड़को और बदल काईंग में यह क्या नाम है अब ठाने पार आपने आगे क्या किया अब अब लीकासंदी थी क्या हुआ है अब शारा दिकारी को साथ में अच्छी दोई क्या रही कास्थ सब्सक्राइब निखा गया था तीन से तेसर तीन से चबवन का तरकरण यह था कि एक लड़की बच्ची जो है जो अर्शनौ में पढ़ती है तो दो लड़कों इसाथ इधन नजी के किनारे दिखाई दी थी उमें से जो लड़की उसे ले गए थे बहला फुसला कर तो उनके खिलाब तीन से तेसर तीन से चबवन का मुगदमा लिखा गया था उसमें से एक लड़की उप्रक्तार कर गया था जो फिर आज जो वादिया है उसने यारोप लगाया कि जो हलके के दरोगा है उनके घर पर पहुंचे और उनके साथ मार्कीट की कि मुकदमा में फैंसला कराने के जवाव बनाने के तो जो इसकूल के बच्चे थे जिसकूल उलड़की पढ़ती थी वह बच्चे यहां पर आ गये थे इसमें ओधिया को एडियुम साथ इस प्रिक्रम की जाच करेंगे और जो प्रसासनी कारवाई वो कर दी गई है जो चौकिन चार्ज है उनके वहां से हटादिया है लोगअ ए तो को अधिया है इसमें चौकिन चार्ट, सीयों साफ और कोटबाल साफ ती लों को अटा लिया है। हाँ, तीनों को अटा लिया है। तो आप जांच रेंगी साफ? हाँ, मैं और एडियम साफ जांच करेंगी साफ। और जो भी होगा सत्यता के अधात पर अगर अगर मार्केट की घटना पाई जाती है, महिला के साफ। तो फिर मुकद्वा पंजित के जाती है, दरवाजी के खिलाप। तो इस भी किसी को सस्पेंट कर रही है? और चौकिन चार को अभी सस्पेंट कर दिया है, लेकिन मुकद्वा जाज के बाग दिखाया है। यह बच्चे ने रोड भी जाम कर दिया था साफ। जाम कर दिखाया है। मुक्त जाम कर दिखाया है।